Hi everyone, today we will do question answers chapter 2 components of food class 6. So let's be start. Question number first, name the major nutrient in our food. Answer The major nutrient in our food are carbohydrates, proteins, fats, vitamins and minerals. Question number first में पूछा गया है कि हमें अपने फूड में जो मेजर न्यूट्रिएंट प्रेजेंट होते हैं उनके नेम बताने हैं। तो आंसर में हमारे फूड में जो इतने भी मेजर न्यूट्रिएंट प्रेजेंट होते हैं like carbohydrates, proteins, fats, vitamins and minerals, ये सभी हमारे फूड में मेजर न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होते हैं जो हमारी बॉडी को एक प्रॉपर ग्रोथ और स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। क्लियर। नेक्स्ट है आपका question number two, name the following. यहाँ पर हमको अ, कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनके हमें आंसर्स देने हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है the nutrients which mainly give energy to our body. एक ऐसे न्यूट्रिएंट का नाम बताना है जो हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करता है। तो आंसर इज कार्बोहाइड्रेट्स। ठीक है, जो कार्बोहाइड्रेट होता है वो हमारी एक एनर्जी गिविंग फूड होता है, ये हमारी बॉडी को किसी भी वर्क के लिए एनर्जी प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं हम question number B, nutrients that are needed for the growth and maintenance of our body. एक ऐसे न्यूट्रिएंट का नेम, नेम देना है जो हमारी बॉडी की ग्रोथ और हमारी बॉडी की मेंटेनेंस के लिए ज़रूरी होता है। तो आंसर इज़ प्रोटीन्स। प्रोटीन जो होता है हमारी बॉडी को एक ग्रोथ प्रोवाइड करता है और हमारी बॉडी, बॉडी में जो टिश्यूज़ होते हैं, जो टिश्यूज़ डैमेज हो जाते हैं उनको भी रिपेयर करने का वर्क करता है। Next question number C, a vitamin required for maintaining good eyesight. एक विटामिन का नाम बताना है जो अच्छी आई साइट के लिए, मतलब आंखों की रोशनी के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। तो answer is vitamin A. Clear. Next D, a mineral that is required for keeping our bones healthy. एक ऐसे मिनरल का नाम बताना है जो हमारी बोन्स को हेल्दी रखता है और स्ट्रॉन्ग रखता है। तो आंसर इज कैल्शियम। कैल्शियम एक ऐसा मिनरल है जो हमारी बोन्स को हेल्दी और स्ट्रॉन्ग बनाता है। क्लियर। नेक्स्ट है हमारा question number three, name two foods each rich in. यहाँ पर हमें क्वेश्चंस दिए हैं fat, starch, dietary fibres, proteins. तो यहाँ पे इनको में हमें ये ऐसे फूड्स के नाम लिखने हैं जिनमें ये सारी चीज़ें प्रेजेंट होता है। फैट्स किस में प्रेजेंट होता है, स्टार्च किस में प्रेजेंट होता है। तो यहाँ नीचे आंसर्स हैं बेटा। ए, फैट जो होता है वो घी और बटर में प्रेजेंट होता है। स्टार्च, स्टार्च हमारे कार्बोहाइड्रेट की एक फॉर्म होती है जो हमें रॉ पटेटो और राइस में फाउंड होती है। C dietary fibres, dietary fibres हमको spinach, cabbage, carrot, lady fingers इन सभी में प्रोवाइड होता है। इसमें से हमें को-, कोई भी एनी टू लिख सकते हैं। क्लियर। नेक्स्ट हम आते हैं डी प्रोटीन। प्रोटीन भी हमको काफ़ी सारी चीज़ों में प्रोवाइड होता है। Milk, egg, fish, meat, pulses, इनमें से भी आप कोई भी एनी टू राइट कर सकते हैं। क्लियर। ये सभी जो चीज़ें होती हैं ये प्रो-, प्रोटीन से भरपूर होती हैं, इनमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। नेक्स्ट हम चलते हैं Question number four, tick the statement and correct cross the statement which is incorrect. यहाँ पर हमको क्वेश्चन, अ, ये राइट रॉन्ग सॉल्व करने हैं। तो फर्स्ट है हमारा, by eating rice alone we can fulfil nutritional requirement of our body. क्या हम केवल राइस खाकर अपनी बॉडी की पूरी रिक्वायरमेंट्स फुल कर सकते हैं? जितने भी न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होती है वो हम फुलफिल कर सकते हैं? नो। सो यहाँ पर हमने क्रॉस का साइन पुट किया है। क्लियर। नेक्स्ट आते हैं हम B, deficiency disease can be prevented by eating a balance diet. अगर हमारी बॉडी में कोई भी कमी हो जाती है, बीमारी हो जाती है ना, डेफिशिएंसी डिसीज़ क्या होती है, किसी भी एक भी न्यूट्रिएंट की कमी से जो बीमारी हो जाती है उसे हम डेफिशिएंसी डिसीज़ कहते हैं। तो अगर हमारी बॉडी में अगर हम बैलेंस डाइट लेते हैं, बैलेंस डाइट में सभी न्यूट्रिएंट प्रेजेंट होते हैं, तो इससे हम उन डिसीजेस को प्रिवेंट कर सकते हैं, दूर कर सकते हैं। तो इसलिए इसमें हम राइट टिक करेंगे। नेक्स्ट हम आते हैं C, balance diet for the body should contain a variety of food items. जो हमारी बैलेंस डाइट होती है उसमें काफ़ी different different variety of food items होते हैं। येस, क्योंकि बैलेंस डाइट में हमें अलग-अलग फूड वेराइटीज़ का ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि हर फूड में एक <clears throat> डिफरेंट टाइप्स का न्यूट्रिएंट प्रेजेंट रहता है। क्लियर। नेक्स्ट हम आते हैं D, meat alone is sufficient to provide all nutrient to the body. क्या केवल हम मीट ही हमारी बॉडी को सभी सफिशिएंट न्यूट्रिएंट प्रोवाइड कर सकता है? नो, ऐसा नहीं होता है। कोई भी सिंगल फूड हमारी बॉडी को ऑल न्यूट्रिशन प्रोवाइड नहीं कर सकता, ऐसा नहीं हो सकता है। कोई भी जो फूड होता है वो हमारी बॉडी के लिए सफिशिएंट न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड नहीं कर सकता है। Okay, next question number fifth, filling the blanks. A, dash is caused by the deficiency of vitamin D. यहाँ पर हमको एक ऐसी डिसीज़ का नाम लिखना था जो विटामिन डी की कमी से होती है। तो हमने यहाँ पर रिकेट्स फिल किया है, ये जो बीमारी है विटामिन डी की कमी से होती है। B, deficiency of dash cause a disease known as beriberi. एक हमें ऐसी डिसीज़ ये बताना है कि जो बेरी बेरी डिसीज़ होती है वो किस विटामिन की कमी से होती है। तो विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी डिसीज़ होती है। Next, deficiency of vitamin C cause a disease known as, vitamin C की कमी से होने वाली बीमारी को क्या कहते हैं? इसको बोलते हैं हम स्कर्वी। स्कर्वी ये जो बीमारी होती है, ये जो डिसीज़ होती है, ये विटामिन सी की कमी से होती है। D, night blindness is cause due to the deficiency of vitamin A in our food. तो नाइट ब्लाइंडनेस जो बीमारी होती है, जो नाइट ब्लाइंडनेस मीन्स रात में जो कम दिखाई देता है, उसमें ये जो बीमारी होती है ये हमारे फूड में विटामिन ए की कमी से होती है। ठीक है, तो deficiency of vitamin A. Okay, next अब हम चलते हैं कीवर्ड्स पर। कीवर्ड्स, कीवर्ड्स में फर्स्ट कीवर्ड है हमारा बैलेंस डाइट। बैलेंस डाइट क्या होती है? A diet containing all the nutrients and other components in proper po-, uh, proportion is called a balanced diet. एक ऐसी डाइट, एक ऐसा मील जिसमें सभी न्यूट्रिएंट्स और कंपोनेंट्स प्रेजेंट हो और वो सभी एक प्रॉपर प्रोपोर्शन में हो, मतलब उचित मात्रा में प्रेजेंट हो, ऐसे मील को, ऐसी डाइट को हम बैलेंस डाइट कहते हैं। नेक्स्ट, Beriberi. It is a disease cause due to the deficiency of vitamin B. Beriberi एक डिसीज होती है जो विटामिन बी की कमी से होती है। क्लियर? हमारी बॉडी में जब विटामिन बी की कमी आ जाती है तब हमें बेरी बेरी डिसीज होती है। Next, carbohydrates. Carbohydrates are the energy giving nutrients. The main carbohydrates found in our body are in the form of starch and sugar. जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं ये एनर्जी गिविंग न्यूट्रिएंट होते हैं और ये हमारी बॉडी में स्टार्च की और शुगर की फॉर्म में फाउंड होते हैं। Clear? Next, energy. Energy is the capacity to do work. We need energy for our various activity. Energy एक हमारी ऐसी कैपेसिटी है जो, जिसके थ्रू ही हम वर्क कर सकते हैं। हमें जितनी सारी एक्टिविटीज़ होती हैं उनको करने के लिए, जो भी हम एक्टिविटीज़ करते हैं अपने पूरे डे में, like walk, run, breathing, respiration, जो जितनी भी सारी हम एक्टिविटीज़ करते हैं उसके लिए हमें हमारी बॉडी को एनर्जी की नीड होती है। क्लियर? तो इसलिए energy is the capacity to do work. Next, fat. The body use fat as a fuel source and fat is the major storage form of energy in the body. जो हमारी बॉडी होती है वो फैट को as a fuel source use करती है। जैसे किसी भी व्हीकल को रन करने के लिए हमें फ्यूल की नीड होती है ना, इसी तरीके से हमारी बॉडी को भी रन करने के लिए हमें फ्यूल की नीड होती है। तो यहाँ पर जो फ्यूल का वर्क करता है वो क्या करता है, फैट्स करता है। मीन्स फूड जो हम ईट करते हैं वो एज अ फ्यूल होता है, जिसमें सबसे ज़्यादा जो न्यूट्रिएंट हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है वो फैट होता है। और ये जो फैट है हमारी बॉडी में एनर्जी की फॉर्म में स्टोर होता है। क्लियर? इसी से हमको मेनली एनर्जी मिलती है एक्टिविटीज़ करने के लिए। फैट्स और कार्बोहाइड्रेट दोनों ही एनर्जी गिविंग फूड होते हैं। Next, minerals. Minerals are the essential for the proper growth of the body and maintain good health. ये जो मिनरल्स होते हैं ये प्रॉपर ग्रोथ के लिए काफ़ी ज़रूरी होते हैं और हमारी जो गुड हेल्थ होती है उसको मेंटेन करने के लिए भी बहुत ज़रूरी होते हैं। Next, nutrients. The components of the food that are necessary for growth and development of our body are called nutrients. ऐसे कंपोनेंट जो हमारे फूड में प्रेजेंट होते हैं, जो हमारी ग्रोथ के लिए, हमारी बॉडी की डेवलपमेंट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, उनको, उन कंपोनेंट्स को हम न्यूट्रिएंट्स कहते हैं, like carbohydrate, protein, fats, vitamin, ये सभी। क्लियर? नेक्स्ट हम आते हैं proteins. Proteins are required for growth and repairing of tissues in our body. ये जो प्रोटीन्स होते हैं ये हमारी बॉडी की प्रॉपर ग्रोथ के लिए और हमारे टिश्यूज़ को रिपेयर करने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। Next, roughage. Dietary fibres are called roughage. जितने भी डाइटरी फाइबर्स होते हैं उन, उन्हीं को हम रफेज कहते हैं। They are mainly provided by the plant product in our food. ये मेनली हमको प्लांट प्रोडक्ट से प्रोवाइड किए होते हैं, मतलब जितने भी प्लांट प्रोडक्ट हम खाते हैं, वेजिटेबल्स हैं, फ्रूट्स हैं, ये सभी प्लांट प्रोडक्ट जो हम ईट करते हैं उनसे हमें डाइटरी फाइबर्स या रफेज हमें प्रॉपर अमाउंट में मिलते हैं। नेक्स्ट हम आते हैं Scurvy. Scurvy is cause due to the deficiency of vitamin C. जो स्कर्वी जो बीमारी होती है ये विटामिन सी की कमी से। So that's all for today. To stay connected, like, share and subscribe this channel. और अगर आपको इससे पहले वाली वीडियो देखनी है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। Okay, bye bye, take care.